आप देख रहे हैं Sadhana aur samadhan.
अगर आपके दो दुश्मन, आपके दो शत्रु आपस में मिल चुके हैं और आप चाहते हैं कि उन दोनों का झगड़ा हो और उनमें एक दरार पैदा हो जाए, वह अलग अलग हो जाएं, तब आप इसकी विधि को अपनाएं। और इसके अलावा अगर कोई गलत वशीकरण करने के बाद आप दोनों में कोई तीसरा आ चुका है और तीसरे को आप हटाना चाहते हैं, तब आप इस नींबू और नमक वाला ये जो टोटका है इसकी विधि को अपनाएं, तो जो गलत वशीकरण किया होगा उसकी भी काट होगी। दो लोगों को, दो व्यक्तियों को अलग करने वाला ये टोटका है। कैसा भी अगर वशीकरण करने के बाद अगर आपके प्यार के बीच कोई तीसरा व्यक्ति आ चुका है तो पूर्ण रूप से वह व्यक्ति अलग हो जाएगा, उनमें दरार पैदा हो जाएगी। ऐसी ये काट करेगा कि दोबारा से वह आपस में मिल नहीं पाएंगे। तो क्या है इसकी संपूर्ण विधि, तो देखते हैं इस वीडियो के माध्यम से।
आप देख रहे हैं Sadhana aur samadhan.
Sadhana aur samadhan चैनल देख रहे सभी भक्तजनों को जय माता की। तो आज यह जो टोटका मैं आपको बताने जा रहा हूं दो व्यक्तियों को अलग करने के लिए, क्योंकि अगर किसी व्यक्ति के ऊपर अगर गलत क्रिया के कारण कोई वशीकरण कर दिया जाता है किसी बालक या किसी बालिका के ऊपर, तो उन दोनों को भी हम अलग कर सकते हैं। अगर कोई गलत क्रिया के कारण गलत प्रयोग करने के बाद अगर कोई बालक या कोई बालिका कोई गुमराह हो चुके हैं और आप चाहते हैं कि इनका ये रिश्ता सही नहीं है, तब आप उनको अलग कर सकते हैं और सही कार्य के लिए ही इसका प्रयोग होगा। अगर वह गलत होंगे तो जरूर यह जो टोटका है तो पूर्ण रूप से ये कार्य करेगा। अगर आपकी किसी व्यक्ति के साथ शत्रुता है और वह जो व्यक्ति है उसने जो भी आपके दुश्मन हैं, जितने भी आपके दुश्मन हैं, वह आपस में अगर मिल चुके हैं तो उनमें दरार भी पैदा होगी, झगड़ा भी उत्पन्न करेगा। यह जो नींबू और नमक वाला ये जो टोटका है, इतना शक्तिशाली ये टोटका है। जब आप इस टोटके की विधि को अपनाएंगे तो तुरंत दो व्यक्तियों में झगड़ा आपको देखने के लिए मिलेगा, उनमें तकरार पैदा हो जाएगी इस टोटके के द्वारा। और जो भी व्यक्ति इस टोटके की विधि को अपनाएगा तो वह सही कार्य के लिए ही अपनाए। ये जो टोटका है तभी काम करेगा अगर आपकी कोई शत्रुता है, अगर आपको कोई बिना वजह से परेशान कर रहा है या गलत वशीकरण का प्रयोग किया गया है। वैसे अगर किसी पति पत्नी में प्रेम संबंध है तब उनमें आप दरार पैदा नहीं कर सकते। अगर सही वशीकरण किसी का हुआ है तो वहाँ पर यह जो टोटका है यह कार्य नहीं करेगा। लेकिन जहाँ पर भी तांत्रिक विद्या का गलत प्रयोग किया गया होगा तो तुरंत यह जो टोटका है आपको रिजल्ट देगा। और कोई भी स्त्री, कोई भी पुरुष इस वशीकरण शक्ति को अपना सकते हैं, इस टोटके की विधि को अपना सकते हैं। तो गलत vashikaran ki kaat होगी, दो व्यक्तियों में दरार पड़ेगी। और जिससे आप सच्चा प्रेम करते हैं, जो भी आपके बीच में कोई तीसरा आ चुका है तो एक सौ एक प्रतिशत वह व्यक्ति अलग हो जाएगा इस टोटके की विधि को अपनाते ही। तो इसके लिए जिस सामग्री की आपको ज़रूरत पड़ेगी, केवल एक साबुत नींबू, और नींबू ऐसा होना चाहिए उसके ऊपर कोई दाग वगैरह नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ नींबू। और एक ब्लैक नमक की छोटी सी डली, छोटा सा टुकड़ा, ब्लैक नमक का छोटा सा टुकड़ा आपने लेकर आना है। और कटार एक इसके लिए आपको कटार चाहिए, वह आपके घर में ही आपको मिल जाएगी। और एक इसके लिए आपको आप रेड मार्कर भी ले सकते हैं और आप ब्लैक मार्कर भी ले सकते हैं। जिनको आप अलग करना चाहते हैं उन व्यक्तियों का नाम लिखना पड़ेगा। और यह जो टोटका है केवल शनिवार वाले दिन ही ये कार्य करेगा, वह भी रात्रि के समय जब सूर्य अस्त हो जाएगा, अंधेरी रात में यह जो टोटका है इसकी जो विधि है इसको आप अपनाएं। तो ये जो नींबू है, साबुत नींबू है, इसको आप अच्छी तरह से पानी से धो लें। साफ करने के बाद किसी कपड़े के साथ इसको साफ कर लें। उसके बाद जो भी आपके दुश्मन हैं, जो भी आपके शत्रु हैं, अगर किसी के ऊपर गलत वशीकरण का प्रयोग करने के बाद जिसके ऊपर भी कोई ऐसी विद्या लगी हुई है, अगर आप उनको अलग करना चाहते हैं तो उन दोनों व्यक्तियों का नींबू की एक एक साइड के ऊपर आपने नाम लिख लेना है, दोनों साइडों के ऊपर नाम लिख लेना है। और नाम लिख लेने के बाद आपने वह जो नमक है, जो वह नमक का टुकड़ा है, उसको आपने बारीक कर लेना है। उसको बिल्कुल उसका आपने पाउडर बना लेना है। पाउडर बना लेने के बाद फिर आपने माता मसानी, शमशान की देवी माता मसानी का ध्यान धरना है और उसके बाद माता मोहिनी, माता श्यामकुर मोहिनी का ध्यान धरना है कि हे माता मसानी और माता श्यामकुर मोहिनी, हम आपका जो टोटका इसकी विधि को अपनाने जा रहे हैं, तो जो भी हमारा कार्य है इसमें हमें सफलता की प्राप्ति हो। और किसी मंत्र का जाप नहीं करना, कोई बड़ा अनुष्ठान नहीं करना, बिल्कुल सरल विधि है। शनिवार वाले दिन आपने इस विधि का प्रयोग करना है। तो फिर आपने जो भी आपके दुश्मन हैं जिनका आपने नाम लिखा है, तो रात्रि के समय जब सूर्य अस्त हो जाए और यह जो टोटका आपने करना है एकांत में, इस टोटके को करते हुए आपको कोई देखे ना। उसके बाद आपने उस नींबू को दो भागों में काट लेना है अलग अलग, लेकिन वह जो नाम है दोनों के वह आपने नहीं काटने, वह नाम अलग अलग हो जाने चाहिए। उसके बाद वह जो नमक है आपने दोनों नींबू में अच्छी तरह से लगा देना है। जो टुकड़े हैं नींबू के दोनों साइड के ऊपर आपने लगा देने हैं। तो उसके बाद आपने दो स्थान के ऊपर, घर में भी जला सकते हैं, देखो घर से बाहर भी, दो दिशाओं में, दो दिशाओं की तरफ आपने मुख करते हुए, जैसे पूर्व पश्चिम की तरफ आप मुख कर लें, किसी दिशा में भी आप मुख कर लें, अलग अलग दिशा में अलग अलग स्थान के ऊपर दो जगह के ऊपर आपने अग्नि चेतन करनी है। थोड़ी थोड़ी सी आपने अग्नि जलानी है, लकड़ी के द्वारा, कपूर के द्वारा, कैसे भी आपने अग्नि ही जलानी है। जब अग्नि चेतन हो जाए तो दोनों टुकड़ों को अलग अलग आपने जला देना है। माता Masani meldi और माता श्यामकुर मोहिनी का नाम लेकर, उन्हीं का ये टोटका है। और उसके बाद इनकी जो राख होगी वह जब वह ठंडी हो जाए तो इनको घर से बाहर लेकर जाएं, तो इनको भी दो स्थान के ऊपर आपने फेंकना है। कहीं भी फेंक दें, एक घर के बाहर भी आप फेंक सकते हैं और दूसरी जो राख है उससे आगे जाकर आप कहीं भी फेंक दें। जा चौराहे में जाने के बाद दोनों साइडों के ऊपर ऐसे भी आप उसको अलग अलग आप इसको फेंक सकते हैं।
एक अगर कोई नदी बह रही है तो एक कंडे के ऊपर उसको और दूसरे कंडे के ऊपर उसको, उसकी राख को आप फेंक सकते हैं, लेकिन पानी में इसको नहीं बहाना। अगर इस राख को आप पानी में बहाएंगे तो इसका जो असर है, जो टोटके का असर है, तब वह कार्य नहीं करेगा। तो यह जो विधि है, आप तीन शनिवार रेगुलर इसी विधि के अनुसार इस टोटके की विधि को अपनाएं। तो जैसे आप चाहते हैं दो व्यक्तियों को अलग करना, तो दो व्यक्तियों में झगड़ा भी होगा, तकरार भी होगी और वह अलग भी हो जाएंगे, जिनके ऊपर गलत क्रिया के द्वारा प्रयोग किया गया है। तो दो व्यक्तियों को अलग करने वाला ये आजमाया हुआ शक्तिशाली टोटका है और जिनको श्रद्धा है, विश्वास है और श्रद्धा विश्वास के साथ जो भी इस टोटके की विधि को अपनाएंगे तो उनको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। जिनको माता शमशान की देवी माता Masani meldi और वशीकरण की देवी माता श्यामकुर मोहिनी की विद्या के ऊपर जिनको विश्वास है, तो आप इस टोटके की विधि को जब अपनाएंगे तो इसका जो रिजल्ट है आपको तुरंत देखने के लिए मिलेगा। तो यह था दो लोगों को अलग करने वाला टोटका। अगर ऐसी वीडियो देखना आप पसंद करते हैं तो इनको आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया करें ताकि किसी के दुखों का निवारण हो सके। और जब आप ऐसी वीडियो को शेयर करते हैं, अगर किसी के दुखों का निवारण होता है तो उसका जो रिजल्ट है, उसकी जो दुआएं हैं आपको भी मिलती हैं। Sadhana aur samadhan चैनल को सब्सक्राइब करें, आप ऑल घंटी का बटन दबाएं ताकि इस चैनल की हर अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो फिर मिलते हैं एक नई विधि, एक नई अपडेट के साथ। तब तक जय मां काली, जय बाबा भैरवनाथ।
अब आपको निराश होने की जरूरत नहीं। गुरुजी से घर बैठे हर समस्या का समाधान पाने हेतु, जैसे घर का कीलन, मन चाहा वशीकरण करवाने के लिए आप सिद्ध सामग्री किट, वशीकरण किट, सिद्ध यंत्र, सिद्ध माला प्राप्त कर सकते हैं। और गुरुजी से बात करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर आप बुकिंग कर सकते हैं। आप देख रहे हैं Sadhana aur samadhan.